Hey guys, very very good morning and welcome to my channel Indian mom Kanchan. So guys, यहाँ पर कुछ पार्सल आ गए थे मेरे, उसे ही सैनिटाइज करना चल रहा था। बस इसे ओपन करके दिखाती हूँ आपको थोड़ी देर के बाद क्या आया है इन पार्सल में। तो बहुत दिनों से ऑर्डर कर रखे थे बट लॉकडाउन की वजह से आ ही नहीं रहे थे। वैसे अभी भी कुछ पार्सल आना बाकी है, वो सब कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा आगे आगे। आ, कुछ होम डेकोर के लिए ऑर्डर किया है, कुछ किचन के लिए ऑर्डर किया है, तो वो सब कुछ आगे आगे आप देख ही लोगे। तो गाइज़ अभी अभी मेरा ये पार्सल रिसीव हुआ है पर्पल का, तो मैंने सोचा चलो आपके साथ शेयर कर देती हूँ। एक्चुअली इसके साथ एक और पार्सल रिसीव हुआ है, वो मैं आपके साथ कभी और शेयर कर दूँगी। बट अभी ये मैंने सारे हेयर मास्क और फेस मास्क मंगाए हैं Alps Goodness के। तो ये है ऑरेंज Alps Goodness का, उसके बाद ये है एलोवेरा लीफ, और उसके बाद ये है आंवला, उसके बाद ये गिलोय है, ये Shikakai है, उसके बाद ये है Brahmi, और उसके बाद ये है Ashwagandha, और ये है Reetha Reetha, और ये है, और उसके बाद ये है लैवेंडर का एसेंशियल ऑयल, उसके बाद ये टर्मरिक एसेंशियल ऑयल। ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब मैं फेस मास्क को ये अप्लाई करती हूँ ना, तो उसमें ये वाला ऐड कर देती हूँ एक दो बूंद। अगर कोई हेयर मास्क अप्लाई करती हूँ ना, तो ये वाला एक दो बूंद डाल देती हूँ उसमें। बहुत ज़्यादा अच्छे हेयर हो जाते हैं इससे। और कोई भी आप इसमें से हेयर मास्क अगर यूज़ कर रहे हो तो उसमें ये एक दो ड्रॉप डाल दो, बहुत अच्छे हेयर हो जाएंगे। मतलब डैंड्रफ वगैरह को भी कंट्रोल करता है, डैंड्रफ नहीं होता इससे। बहुत सारे हेयर के प्रॉब्लम्स जो है उससे सॉल्व होते हैं। तो ये हेयर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसमें से कोई हेयर मास्क अगर आप यूज़ करते हो ना, तो उसमें ये ऐड कर दो, दो तीन ड्रॉप ऐसे ऐड कर दो, ज़्यादा नहीं ऐड करना है। और अगर आप कोई फेस मास्क यूज़ कर रहे हो तो उसमें आप ये टर्मरिक वाला ऐड कर सकते हो। ये आपको मतलब टर्मरिक तो आपको पता ही है कि टर्मरिक आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये सिर्फ आपको दो तीन बूंद ही ऐड करने हैं, ज़्यादा नहीं ऐड करने हैं। ये भी आपको कम ही क्वांटिटी में ऐड करना है। और ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड करोगे तो थोड़ी सी जलन वगैरह हो सकती है, कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। और डायरेक्ट इसे अप्लाई नहीं करना है आपको, दोनों को भी डायरेक्ट, इसको भी बालों पे अप्लाई नहीं करना है, इसे भी आपको फेस पे डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना है। किसी भी चीज़ में ऐड करके अप्लाई करना है, जैसे कि मास्क वगैरह बना रहे हो कोई तो उसमें ऐड करना है इसे। तो ये वाले हैं। अभी मैं सोच रही हूँ ऑरेंज वाला जो है वो फेस पैक लगा लूँ, तो चलिए इसे अप्लाई करती हूँ। बस इसे ओपन करती हूँ और इसमें से निकाल लेती हूँ थोड़ा सा पाउडर। इसमें से थोड़ा सा पाउडर लेना है आपको। ये देखिए इस तरह से आपको इसमें पाउडर मिलेगा। थोड़ा सा आपको पाउडर लेना है और उसमें ऐड करनी है दो तीन ड्रॉप ये टर्मरिक एसेंशियल ऑयल के, ये ऑरेंज पाउडर Alps Goodness का। उसके बाद उसमें मैं ऐड करूँगी रोज़ वाटर।
बस इतना ही, दो तीन ड्रॉप आपको ऐड करना है, इसमें ज़्यादा नहीं ऐड करना है। उसके बाद आपको ऐड करना है रोज़ वाटर। इससे अच्छा सा पेस्ट बन जाए वैसे ऐड कर देना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये पेस्ट अभी बन चुका है, इसे मैं अप्लाई करूँगी अपने फेस पे। अभी इसे अप्लाई कर लेती हूँ फेस पे, मेरे पूरे फेस पे। और हाँ, अभी पर्पल पे सेल चल रहा है तो आप ये प्रोडक्ट परचेस कर सकते हो। एक्चुअली अभी 29 अप्रैल से 4 मई तक आई हार्ट ब्यूटी सेल चल रहा है, तो आप उस सेल का फायदा उठा सकते हो और सारी चीजें परचेस कर सकते हो। जो भी आपको चाहिए वो परचेस कर सकते हो। इन सारे प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इस सेल का फायदा उठाइए और जो भी आपको परचेस करना है वो परचेस कर सकते हो। और अगर आपको इनमें से कोई प्रोडक्ट परचेस करना है, बहुत ज्यादा अच्छे प्रोडक्ट है इनके। मतलब ये जो मास्क है जो मैं अप्लाई कर रही हूँ Alps Goodness के, हेयर मास्क हुआ, फेस मास्क हुआ, बहुत ज्यादा अच्छा है। इनका Rose Petal वाला भी है जो मैं काफी दिनों से यूज कर रही हूँ और मेरा मतलब खत्म होने पर ही आया है, तो मैंने सोचा चलो उसको खत्म कर लेती हूँ पहले, उसके बाद उसे मंगा लूंगी। अभी मैंने मंगाया है ये, तो इसकी रिजल्ट भी बहुत ज्यादा अच्छा है क्योंकि मैं इससे पहले खत्म कर चुकी हूँ और फिर ये दोबारा से मंगाया है। एक साल पहले मैंने मंगाए थे और वो सारे खत्म हो चुके हैं, तो अभी ये मैंने दोबारा से मंगाया। बहुत ज्यादा अच्छा रिजल्ट है। आपके बालों के जो भी प्रॉब्लम्स है, जैसे कि आपके बाल झड़ रहे हैं या अगर आपके स्किन के लिए आप मंगा रहे हो तो आपकी स्किन डल हो गई है, आपकी टैनिंग हो गई है, या बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जो हमें फेस करने पड़ते हैं, जैसे कि दाग धब्बे ये वो, जैसे कि ऑरेंज जो अभी मास्क मैं अप्लाई कर रही हूँ, इससे बहुत जल्दी आपके दाग धब्बे हट जाएंगे। मतलब पिंपल्स के जो दाग धब्बे होते हैं वो बहुत जल्दी हट जाएंगे ये जो मास्क मैं अभी अप्लाई कर रही हूँ, और इससे आपकी टैनिंग भी बहुत जल्दी हट जाएगी। अगर आप इस मास्क को हफ्ते में दो तीन बार भी यूज करते हो ना, तो भी आपकी जो टैनिंग है वो हट जाएगी। उसके बाद आपका जो कलर है वो साफ दिखने लगेगा, आपका ग्लो बढ़ जाएगा। वैसे भी ऑरेंज तो आपको पता ही है कि कितना अच्छा होता है आपकी स्किन के लिए, तो अगर आपकी स्किन में पिंपल्स वगैरह है तो वो भी इससे कम हो जाएंगे। बहुत ऐसे प्रॉब्लम्स है जो फेस के ये दूर करता है। तो आपको जो भी प्रॉब्लम है फेस का, जैसे कि टैनिंग भी हो गई है तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हो, और अगर आपके बहुत पुराने दाग भी है ना तो भी इससे हट जाएंगे अगर आप ये कंटिन्यू यूज करते हो। जैसे कंटिन्यू मीन्स हफ्ते में दो या तीन बार यूज करना है, उससे ही आपको अच्छा रिजल्ट मिलने लगेगा। तो आप इसे यूज कर सकते हो। मतलब अगर आपके दाग धब्बे हैं तो उसे भी आपके ये हटा देगा। तो आप जरूर ट्राई करके देखना, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बस यहाँ पर नेक पे भी अप्लाई कर लेती हूँ, क्योंकि जो भी आप फेस पे मास्क अप्लाई कर रहे हो ना, नेक पे अप्लाई करना ही चाहिए। नहीं तो क्या होगा कि आपकी जो स्किन टोन है ना वो अलग अलग दिखने लगेगी, जैसे कि फेस का टोन अलग हो जाएगा और नेक का टोन अलग हो जाएगा, तो वो अच्छा नहीं दिखेगा। तो इसी वजह से जो भी आप अप्लाई कर रहे हो फेस पे, जैसे कि आप मेकअप भी कर रहे हो ना फेस पे, तो आप नेक पे मेकअप करो, अलग अलग नहीं दिखेगा, इवन टोन हो जाएगा। इनमें से कोई भी प्रोडक्ट अगर आपको परचेस करना है, फेस मास्क या हेयर मास्क, तो आप परचेस कर सकते हो डेफिनेटली। बहुत अच्छे रिजल्ट है इनके।
तो चलिए अभी अप्लाई हो गया है और दस मिनट तक रखती हूँ, मतलब ड्राई होने तक। इनका फ़ोन बज रहा है और फिर इसे उतार देती हूँ। और हाँ, इसके बाद आप देखोगे जो मेरे मायके का ब्लॉग है वो, मतलब आ, मैंने मायके में क्या किया उस दिन मैं ज़्यादा शूट नहीं कर पाई क्योंकि मुझे टाइम स्पेंड करना था अपने घर वालों के साथ, एक ही दिन के लिए तो गई थी, तो इसी वजह से जो भी है। वैसे दीपाली के हाथों से बनी हुई रेसिपी देख लीजिए, कढ़ी की रेसिपी बहुत अच्छी बनाई थी उसने कढ़ी, तो कढ़ी की रेसिपी देख लीजिए और जो जो उसने किया वो देख लीजिए, हमने क्या क्या किया वो देख लीजिए वहाँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैं बना रही थी पनीर। एक्चुअली इसकी बात बताती हूँ मैं आपको, पनीर क्यों बनाना पड़ा। तो क्या हुआ था कि कल रात को पापा ने पाँच लीटर दूध ला के दिया था, तो क्योंकि दूसरे दिन रबड़ी बनानी थी तो इसी वजह से वो दूध ला के दिया और ये लोग भूल गए <laughs> Anniversary के चक्कर में उसे गर्म करना, इसी वजह से वो दूध फट गया। तो फिर उसका क्या करें, तो मैंने ये पनीर बना लिया उसका और अभी ये पनीर बन जाएगा, उसके बाद मैं बाद में दिखा दूँगी आपको कि पनीर कैसे बनाया है। तो यहाँ पर बस वही चल रहा था, सुबह सुबह उठ के पूछ रहे हैं कि अभी इसका क्या करें, तो मैंने बोला चलो अभी कोई बात नहीं, फट गया तो फट गया, इसका पनीर बना लेते हैं। तो मैंने पनीर बना लिया और फिर आ, मतलब इनका खाना बनाना स्टार्ट हो गया। जैसे कि यहाँ पर रबड़ी बन रही है जो मम्मी बना रही है, रबड़ी यहाँ पर मम्मी बना लेगी। उसके बाद दीपावली को बहुत ज़्यादा काम है आज, क्योंकि आज होने वाला है पावनचार जिसे बोलते हैं हमारे मराठी में, जैसे कि कोई गेस्ट आता है तो उनके लिए अच्छा अच्छा खाना बनता है। तो मेरी सासू माँ बहुत दिनों के बाद आई थी ना, तो इस वजह से उनके लिए अच्छा अच्छा खाना बन रहा था। वैसे मैं आती हूँ तो मेरे लिए नहीं बनाते हैं ये, इतना, मतलब इतना ज़्यादा नहीं बनाते हैं हाँ, जो मुझे पसंद है। और मुझे ना ऐसी चीज़ें इतनी ज़्यादा नहीं पसंद, मुझे पसंद है जैसे कि देसी वो जो सब्जियाँ नहीं होती है वो मेरी मम्मी के हाथों से बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाती है मेरी मम्मी वो, तो वो चीज़ें ज़्यादा पसंद है। और मेरी मम्मी को पता है कि वो चीज़ें मुझे पसंद है, इस वजह से मम्मी वही मुझे खिलाती है। जब भी मैं जाती हूँ ना वहाँ पर वो एक एक चीज़ बना के खिला देती है मुझे, तो फिर मेरा टेंशन ख़त्म हो जाता है। मेरे फिर आने के बाद मैं बनाऊँ या ना बनाऊँ मेरे घर पर, मुझे वहाँ पर खाने के लिए मिल जाती है वो चीज़ें। और यहाँ पर ना रबड़ी बन गई थी, अभी दीपाली बना रही थी कढ़ी, और कढ़ी की रेसिपी ना दीपाली के हाथों के मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत टेस्टी कढ़ी बनी थी, मसाले वाली कढ़ी वो बोल रही थी, मैंने तो आज तक नहीं देखी, मतलब आ, वैसे वो तीखा बहुत ज़्यादा बनाती है खाना, मतलब हमारे घर पे तीखा कम खाते हैं, वैसे उसके घर में ना तीखे बनाने की आदत थी उसे, तो इसी वजह से वो तीखा बहुत ज़्यादा बनाती है। तो थोड़ा सा कंट्रोल हो गया है उसका तीखा बनाना अभी, बट फिर भी थोड़ा सा हमें तीखा हो ही जाता है कभी कभी उसके हाथों का बना हुआ। वैसे अभी उसने थोड़ा सा तीखा कम बनाना स्टार्ट कर दिया है। और यहाँ पर ना छाछ में उसने थोड़ा सा बेसन डाला, उसे अच्छे से वो क्या बोलते हैं विस्क कर लिया था। उसके बाद यहाँ पर उसने ऑयल डाला है कढ़ाई में और उसमें डाले हैं काली मिर्च और लौंग और जीरा वो डाला है। उसके बाद उसने डाले हैं हरी मिर्च पेस्ट, हरी मिर्च का पेस्ट और लहसुन अदरक का पेस्ट। उसके बाद उसने राई और जीरा थोड़ा सा और डाल दिया है। और हाँ, इसमें आप क्या बोलते हैं तो मेथी दाना भी डाल सकते हो, उसने नहीं ऐड किया था बट मैं ऐड करती हूँ, इसी वजह से मैं आपको बता रही हूँ। थोड़ा सा मेथी दाना भी आप ऐड कर सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगी। वैसे ये भी बहुत ही टेस्टी बनी थी, इसी वजह से मैंने सोचा चलो आपके साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि अलग अलग तरीका होता है सबका बनाने का। तो यहाँ पर मसाला भून चुका है और उसमें ऐड करी वो छाछ जो उसने बना के रखा था पहले, तो वो ऐड कर दिया है। उसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेगी और उसके बाद हल्दी तो पहले ही ऐड कर दी थी उसमें, छाछ में ही ऐड कर दी थी। उसके बाद यहाँ पर देखो थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर दिया है ऊपर से। और यहाँ पर छिल रही वो आलू आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए, और बन गई है हमारी कढ़ी। यहाँ पर बॉयल हो चुकी है कढ़ी, बन गई है। और उसके उसको सब्ज़ी बनानी थी, तो ये सब्ज़ी बनाने के लिए प्याज, टोमेटो सारी चीज़ें काट के रख रही है। उधर आलू भी बॉईल करके उसने काट के रखे हैं, मतलब काट के नहीं, छील के रखे हैं। तो यहाँ पर उसने प्याज भून लिया है। उसके बाद जो मसाला बनाते हैं हमारे मराठी लोग, जैसे प्याज और नारियल का टुकड़ा भून लेते हैं, उसके बाद उसे उसका पेस्ट बना लेते हैं। उसके बाद पहले ये लहसुन अदरक का पेस्ट डालते हैं, उसके बाद वो क्या बोलते हैं तो वो पेस्ट डाल देते हैं जो बनाया हुआ है। सॉरी, इसने पहले वो पेस्ट डाला, उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट डाला। सबके ना अलग अलग तरीका होता है, मैंने बोला ना आपको, सबका अलग अलग तरीका होता है बनाने का। उसके बाद उसने टोमेटो का पेस्ट डाल दिया और उसे अच्छे से भून लिया और सब्जी को रेडी कर दिया। यहाँ पर वो आटा गूँध रही है रोटियाँ बनाने के लिए, वो रोटियाँ बना लेगी। और अभी ये जो थाली परोसी है उसके बारे में बता देती हूँ क्या क्या है इस थाली में। तो सबसे पहले बताती हूँ कि ये जो है आलू की रस्से वाली सब्जी है, उसके बाद चावल है, उसके बाद रोटी है, कढ़ी है, रबड़ी है, पापड़ है। पापड़ अलग अलग तरह के उसने फ्राई किए थे जो घर पे ही बनाया है। वो रेसिपी आप दीपाली के चैनल पे ही देख लेना, सारी रेसिपीज़ वो शेयर करने वाली है अभी। उसके बाद पालक पकौड़ा है। और हाँ, मम्मी वहाँ पर स्टूल पे बैठी है क्योंकि उसे नीचे बैठना नहीं आता है, तो इसी वजह से स्टूल पे बैठी है। यहाँ पर हम लोग सब नीचे बैठ गए हैं खाना खाने के लिए। तो वही वो परोसना चल रहा है उसका, बस वही कर लेंगे, अभी खाना खा लेंगे। एक्चुअली बहुत सारे पापड़ बना के रखे हैं, मुझे भी भेजे है मम्मी ने और मतलब मुझे भी दिए है अभी, और उसके बाद घर पे भी रखे हैं और बनाने वाली है। तो मम्मी बहुत अच्छे पापड़ बनाती है और दीपाली को भी सिखा दिया है अभी। तो वो सारे पापड़ की रेसिपी, मतलब अलग अलग तरह के पापड़ है, तो वो सब कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा दीपाली के चैनल पे। तो अगर आपने दीपाली का चैनल चेक नहीं किया ना, तो दीपाली का चैनल चेक कर लीजिए। उसके चैनल का नाम है मराठी व्लॉगर दीपाली। उसके चैनल को एक बार ज़रूर चेक कर लेना, आपको बहुत पसंद आने वाला है। आपकी ही रिक्वेस्ट पे उसने चैनल ओपन किया है। और हाँ, आपकी रिक्वेस्ट बहुत बार आ रही थी मुझे कि ये वाला फ़ोटो दिखाओ जो मेरे भाई और भाभी का है। ये वाला जो फ़ोटो है मेरे पूना वाले भाई और भाभी का है। तो ये फ़ोटो के लिए बहुत रिक्वेस्ट आई थी कि ये कैसे बनाया है। एक्चुअली जिनको हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया था इसके शादी के वीडियो का, तो उन्होंने ही हमें ये फ़ोटो एज अ गिफ्ट दिया था। तो अभी दीपाली और विवेक की शादी का भी फ़ोटो ऐसे ही आने वाला है, जो आप बाद में देख लेना, मतलब आएगा तब दिखाई देगी वो आपको। और हमारे शादी का भी हम लोग बनवाने वाले हैं ऐसे ही, शादी का या बाद में जब फ़ोटो खिंचवाएंगे तब बना लेंगे ऐसे ही, मतलब हमारे तीनों को भी फ़ोटोज़ वैसे हो जाएंगे। और वो टीवी शोकेस पे रखेंगे, मतलब वो जो टीवी का टेबल है ना उसमें रखेंगे। एक्चुअली सुबह का खाना बहुत ज़्यादा हो गया था, तो इसी वजह से ये यहाँ पर पापड़ फ्राई करी है। जो जो पापड़ मम्मी ने बनाए हैं ना, मम्मी ने और दीपाली ने मिलके, तो वो पापड़ दीपाली फ्राई कर रही है हमारे लिए, मतलब अलग अलग वैरायटी के बनाए हैं मम्मी ने, तो वही पापड़ फ्राई कर रही है टेस्ट के लिए हमारे लिए। और उसके बाद मैं वहाँ पर अप्पे बना रही हूँ। एक्चुअली अप्पे का जो बैटर है वो दीपाली ने पहले ही बना के रखा था, हम आने से पहले मतलब आ, कल ही बना के रखा था। बट ये अभी आप पे बन रहा है क्योंकि ज़्यादा भूख नहीं थी सबको और सबको थोड़ा सा ही खाना था, तो इसी वजह से हम लोग ऐप पे और ये पापड़ खा लेंगे। और सुबह का भी खाना बहुत सारा बचा हुआ है क्योंकि बहुत ज़्यादा बन गया था सुबह का खाना, तो इसी वजह से वो भी हो जाएगा। तो यही हमारा चल रहा है और बस अप्पे बना लेंगे, ये सब कुछ हो जाएगा, हम लोग खाना खा लेंगे, मतलब खाना मीन्स वही जो खाना है हमें खा लेंगे और उसके बाद एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करेंगे। तो वही यहाँ पर होने वाला है, इसी वजह से ज़्यादा शूट नहीं किया। और यहाँ पर आपको दिखा दूँ, वो जो पनीर मैंने बनाया था ना सुबह, वो आपको दिखा देती हूँ कैसे बना है। बहुत ज़्यादा अच्छा बना था पनीर और मैं आपको काट के भी दिखा देती हूँ कैसे बना है। तो ये वाला पनीर आ, मतलब ज़्यादा क्वांटिटी भी बना था और बहुत ज़्यादा अच्छा भी बना था, स्पॉन्जी भी बना था। तो ये मतलब जैसे कि अगर आपका ऐसे हो जाता है तो आप पनीर बना सकते हो, थोड़ा सा फिटकरी डाल दो उसमें और बस उसे छान लो, पनीर बन जाएगा आपका। तो यहाँ पर बस देखो आप पनीर कितना अच्छा बना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी बना था पनीर। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा अच्छा बना था पनीर। वैसे ये है बहुत सुबह सुबह की क्लिप जब हम लोग निकल रहे थे। बच्चों को तो हमने कुछ भी नहीं, बस नींद से उठाया और वैसे ही ले लिया। यहाँ पर बज रहे हैं फाइव फोर्टी सिक्स, मतलब इतने सुबह सुबह हम लोग निकल रहे थे आ, हमारे यहाँ पे आने के लिए, मतलब अमरावती आने के लिए। तो तो यहाँ पर वही चल रहा है, रस्में होती है जैसे कि वो साड़ी वगैरह देना या टॉवेल और नारियल देते हैं मतलब दामाद जी को, और उसके बाद बेटी को कुछ देते हैं, वही चल रहा है यहाँ पे जो रीति रिवाज होते हैं बनाए हुए हैं सबने, वही चल रहा है। बस यहाँ पर टीका वगैरह लगा देगा भाई और भाभी, ये सब कुछ करेंगे और फिर हमें विदा करेंगे, मतलब विदाई होगी आज मेरी यहाँ मायके से। तो यहाँ पर बस आप देख सकते हो उजाला भी नहीं हुआ है बाहर, इतने सुबह सुबह हम लोग निकल रहे थे क्योंकि इनकी ड्यूटी थी और ड्यूटी इन्हें नौ बजे ही जाना था, नौ बजे से पहले ही निकलना था ड्यूटी जाने के लिए, तो इसी वजह से इतने सुबह सुबह हम लोग निकल रहे थे। एक्चुअली ये लोग तो सभी लोग बहुत सुबह उठ जाते हैं, जैसे कि आ, मम्मी भी बहुत जल्दी उठ जाती है, चार बजे ही मम्मी पापा उठ जाते हैं। उसके बाद मम्मी पापा थोड़े से वॉक करते हैं आगे, उसके बाद दीपाली का रूटीन स्टार्ट हो जाता है। अभी तो वो जो वो नहीं बताया आपको, धनिया पत्ता निकाल रहा है खेत वाला, तो वो मंडी में लेके जाना पड़ता है उसे। तो ये सारी चीज़ें अभी वहाँ पर चल रही है, वो तो आपको सारा कुछ दीपाली के चैनल पे ही देखने के लिए मिलेगा। मेरे मायका का क्या है क्या नहीं, सब कुछ आपको वहाँ पर ही देखने के लिए मिलेगा। तो दीपाली के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और फिर से बता रही हूँ, उसके चैनल का जो नाम है वो है मराठी व्लॉगर दीपाली। जो भी मराठी है वो वहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हैं उसे। तो बस यहाँ पर बस पैर पड़ लूँगी। और हाँ, पिछले बार मैंने जब पैर पड़े थे सबके, तब बहुत से लोग बोल रहे थे कि हमारे यहाँ पे बेटी पैर नहीं पड़ती, तो तो नहीं डियर, हमारे यहाँ पे बेटी पैर पड़ती है, मतलब बड़ों के पैर पड़ती है। सबके अलग अलग रीति रिवाज होते हैं, बोला ना मैंने कि वैसे ही आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। इसी वजह से तो ये चैनल है कि हमारे यहाँ के जो रीति रिवाज है वो आपको देखने के लिए मिले। तो अलग अलग रीति रिवाज होते हैं और आप देख सकते हो डिक्की कितनी ज़्यादा भर गई है। मतलब यही होता है मायके का प्यार, ये पूरा मायके का प्यार है।
जो मेरे लिए, हमारे लिए, मतलब मेरे लिए बोल रही हूँ, सिर्फ मैं अकेले ही खाने वाली नहीं हूँ, हमारे लिए सबके लिए दिया है मम्मी पापा ने, भर के पूरी डिक्की भर के दे दी है मेरे साथ। और बस यहाँ से निकल जाएंगे। और आप देख सकते हो अद्विक और माही को, अद्विक और माही को नींद से ही उठाया था और उनको बस नींद से उठा के ही लिया था यार। मतलब बच्चों का तो उठने का मन भी नहीं कर रहा था, फिर भी बच्चों को उठना पड़ा। इनकी ड्यूटी की वजह से इतना सुबह सुबह निकलना पड़ा, नहीं तो हम लोग इतने सुबह नहीं निकलते। वैसे भी हम लोग एक दिन के लिए आए थे, बट दूसरा दिन एक्स्ट्रा हम लोगों ने वहाँ पर स्पेंड किया, तो उसका हमें नतीजा ये सुबह सुबह उठ के जाना पड़ा। वैसे कितने भी साल हो जाए शादी को, बट मायके का मतलब मायके को छोड़ने का मन नहीं करता है। बार बार मैं देख रही थी पीछे, और वैसे ही होता है। एक एक्चुअली ज़्यादा दिन के लिए नहीं गए थे ना, एक ही दिन के लिए गए थे, तो ऐसे लग भी नहीं रहा था कि मतलब मैं गई हूँ मायके में और बस निकलना भी हो रहा है। मतलब फील ही नहीं हो रहा था मुझे कि यार मैं यहाँ पे आई भी और निकल भी रही हूँ। तो बस यही है, चलिए थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ आपसे।
पेट दुख रहा है।
अरे क्यों?
पता नहीं।
हम लोगों ने इन दोनों को भी ऐसे ही उठा के लाया, मतलब नींद से उठ के आए ये दोनों भी, और हमारे भी आंखें वैसे दिख रही है। यहाँ पर रुके हैं चाय लेने के लिए। एक्चुअली मैंने चाय ही नहीं ली घर पे, मुझे याद ही नहीं रहा कि चाय पीनी है। मैं ऊपर गई, ऐसे ही नहा के चली आई नीचे, और चाय लेने का मतलब ध्यान से ही निकल गया चाय लेना।
मेरा तो पेट नहीं दुख
आपका पेट नहीं दुख रहा है?
नहीं।
हम्म। क्यों माही, क्या हो गया? कुछ चाहिए होगा तो पापा को बोलो ना फिर। हाँ,
इनो
इनो नींबू पानी। <laughs> देखो अद्विक, अद्विक को पता है इनो नींबू पानी से पेट दर्द होना बंद हो जाता है, है ना?
आपको पता है अजवी?
अरे बापरे, अद्विकले सर्व माहिती.
काय झालं?
आज अद्विक और मैं मैचिंग मैचिंग है।
हाँ।
और इन दोनों को ना, मतलब ये दोनों सोए थे, दोनों को ऐसे ही उठाया, पानी भी नहीं मारा मुंह पे इनके, मतलब इन, आ, इनका था कि ये गाड़ी में आके सो जाए करके, इस वजह से ऐसे ही इनको उठा के लेके आए हम लोग। तो अभी कितने बजे है? अभी साढ़े साढ़े छः बजे, अभी साढ़े छः बजे हैं। इनको ड्यूटी भी जाना है, क्यों कितने बजे जाना था पापा को? नौ बजे, नौ बजे ड्यूटी जाना है इन्हें, साढ़े छः बजे। तो मैंने इनको बोला कि मत रुको क्योंकि यहाँ पर और टाइम पास हो जाएगा। ये बोले कि गाड़ी में ही ला के देता हूँ तुम्हें, तो इस वजह से रुके थे। चाय पी लेते हैं फिर निकलते हैं। तो गाइस पहुँच गए हम लोग घर पे। एक्चुअली साढ़े नौ बजे है अभी। आ, ये ड्यूटी चले गए हैं, उसके बाद मतलब इनको टिफ़िन दिया, आ, इनको टिफ़िन बना के दिया, ड्यूटी चले गए। जल्दी जल्दी से आलू की सब्जी बनाई, उसके बाद रोटी और वो टिफ़िन लेके चले गए। अभी मैं हो गई हूँ फ्री, तो मैंने सोचा चलो आपसे बात कर लेती हूँ, क्योंकि उधर से आने के बाद तो इतना जल्दी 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 सब कुछ किया, चाय बनाई, उसके बाद फिर आ, वो आ, सब्जी वगैरह बनानी थी, सब कुछ बनाना था, तो वो करके उनको दे दिया। फाइनली वो ड्यूटी चले गए। अभी आज ना उन्हें दोनों टाइम की ड्यूटी करनी पड़ेगी, मतलब जैसे कि उनका जो टाइम है वो थोड़ा सा कम है, बट उनको थोड़ा सा ज़्यादा, तो इसलिए वो बोल रहे थे कि चलो टिफ़िन दे दो आज, मतलब टेंशन नहीं रहेगा तुम्हें। तो आज अभी वो चले गए ड्यूटी, तो फिर अभी खाना उसी के साथ हो गया है हमारा, मतलब बन गया है, तो आ गई हूँ फाइनली यहाँ पर बैठने के लिए। अभी तो वीडियो एडिट करती हूँ आपके लिए, आज ही वीडियो आने वाला है ये। तो चलिए इसके साथ ही इस ब्लॉग को यही पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। आई होप आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, ताकि आ, मेरे चैनल वो भी देख ले। तो चलिए फिर आ, और हाँ, इसके अलावा मेरे दो और चैनल हैं, आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो। बस इंस्टा पे ज़रूर फॉलो कर देना, एक बार ज़रूर चेक कर लेना, और दोनों चैनल को भी चेक कर लेना, चाहो तो आप वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो मुझे। चलिए फिर मिलती हूँ, bye bye, take care and love you all, bye.